राजकारणे पाड़या परिवार मा भागला राजकिय महत्व कांग्षाए परिवार ना सभ्योंने कर्या जूदा पती कॉंग्रेस मा पत्नीनू भाजपने समर्थन गुजरात विदान सबानी चुटनीनू रणशिंगो फुकाई गयो छे प्रथम तबक्काना मद्दान माटे उमेद्वारी फॉम भर्वानो आजे छेल्लो दिवस हतो त्यारे पंच महाल जिल्लानी कालोल विदान सबा बैठक पर कैक अलग अज द्रश्यो जोवा मढ़्या पती कॉंग्रेसना समर्थन साथे उमेद्वारी नोंधावा पहुच्या तो पतनी भाजपना उमेद्वारना समर्थन माव्या वाजते गाजते समर्थको साथे उमेद्वारी फॉम भर्वा जई रहेला आज छे प्रबाद सी कालोल मा रवीवारनी मोडी राद सुधी कॉंग्रेस मा थी कौन उमेद्वार हशे तेनी मथा मन चाली हती जोके सौमवारे सवारे भाजप मा थी पक्षपल्टो करी कॉंग्रेस मा आवेला पूर्व सांसद प्रभाद सींचोहा ने कौंग्रेस ना समर्थन साथे पोतान उमेद्वारी फॉम भरी जोके प्रभाद सींचना समर्थन मा अनेक लोको आव्या परन्तु खुद तेमना पत्नी औने पुत्र वधुए भाजप ना उमेद्वार ने समर्थन करी अने तियो भाजपना उमिद्वार साथे फॉर्म भर्वा माटे आव्या, एटलूज नहीं, तेमने भाजपनी जीतनो विश्वास पन व्यक्त करियो एक तरफ पती कॉंग्रेस ना समर्थन साथे फॉर्म भर्ता हता तो बीजी तरफ पत्नी भाजपना उमिद्वार ना समर्थन मा नारा लगारता हता एक तरफ सस्रा कॉंग्रेस पक्षनी जीतनो दावो करता हता तो बीजी तरफ पुत्र वदू भाजपना उमिद्वार ने मजबूत करवा माटे प्रयतन शील हता आंग ये जारे प्रबात सी साथे पत्रकारोई बात करी तो तेमने जनाव्यू के पत्नी गमे तेने समर्थन करे तेमने कोई फरक नथी पड़तू आँ तरफ प्रबात सीहनी साब में भाजपना उमिद्वार फते सीह चोहाणे पोतान उमिद्वारी फॉम बर्यो हतु समर्थको साथे विशाड रेली योजी फते सीह पोतानी उमिद्वारी नुंधावा माटे पोहचा हता पोतानी जितना विश्वात साथे कॉंग्रेस नी डिपोजिट डूल थशे ते उतेमने जणाव्यो हतु अमें अमारोद विश्वात मुद्दो होई विश्वाई कोई वात नि नाती वात जाती वात प्रंती अमें लेता नथी बात्या जन्ता पाटी मोधी साहब आलेलो जे नालोचे सबका साथ सबका विका कॉंग्रेस नी डिपोजिट रे श्थिति नती इतले कॉंग्रेस नी अमारा मौनचन बोलविल लई गया चे तो यमनी हालात पड़ी विथावानी कालोल ना मारगो पर आजे भाजपने कॉंग्रेस ना उमेद्वारों नु शक्ती प्रदर्शन जोवा मढ़ियो हतू बन्ने पक्ष्णा उमेद्वारों ये पोतानी जीतनो विश्वास व्यक्त करियो हतू परंतु जे रिते प्रबाद सिहना परिवारना सब्यो भाजपना उमेद्वारों ने समर्थन करता जोवा मढ़िया हता ते चर्चानो विश्वय बन्यो हतू ब्यूरो रिपोर्ट वी टीवी न्यूज